बच्चे से लेके बुज़ुर्ग तक किसी के भी अगर बाल झड़ रहे हैं ना तो आज का नुस्खा बहुत कारगर है। पानी में डाला है मैंने दो चम्मच के करीब सूखे हुए आंवला, साथ में तीन, चार, पाँच दाने आप रीठा के डाल दीजिए। इसके साथ हम डालने वाले हैं इसमें एक चम्मच कलौंजी के दाने। यानी ब्लैक सीड्स और एक चम्मच जाएगा इसमें मेथी दाना। इसको आपको पाँच से छह मिनट तक अच्छे से उबालना है। आप इस प्रोसेस को लोहे के बर्तन में भी कर सकते हो और साथ में हम इस पे डालेंगे दो चम्मच भर के चाय पत्ती। जब ये अच्छे से उबल जाए तब आप इसको ठंडा होने के लिए छोड़ दीजिए, ओवरनाइट के लिए भी छोड़ सकते हो। उसके बाद इसको स्क्वीज करके अच्छे से इसका सारा असर आपको पानी में निकाल लेना है। अब आपको इसको करना क्या है, जब भी आपको शैम्पू करना है उससे एक दो घंटा पहले या रात भर अपने बालों में इससे स्प्रे कर लीजिए। ये जो पानी बन के रेडी हुआ है ना, इसको आप बच्चों से लेके बुज़ुर्ग तक को यूज़ कर सकते हो। तुरंत बाल झड़ना बंद होंगे, गारंटी करती हूँ, एक ही बार में ट्राई करके देखो।